सोयाबीन की खराब फसल को लेकर बुधवार को पूर्व मंत्री जीतू पटवारी समेत तमाम कांग्रेसी इंदौर कलेक्टर के पास पहुंचे और किसानों को मुआवजा देने की मांग की। देखिए खास रिपोर्ट। मालवा निमाड़ में खराब हुई सोयाबीन की फसल को लेकर पूर्व मंत्री जीतू पटवारी और कांग्रेस के कई नेता बुधवार को इंदौर कलेक्टर मनीष सिंह के पास पहुंच गए और किसानों के बुरे हालातों की दुहाई देते हुए कई मुद्दे उठाए। इस मौके पर देपालपुर विधायक विशाल पटेल, पूर्व विधायक सत्यनारायण पटेल, प्रेमचंद गुड्डू, शहर कांग्रेस अध्यक्ष विनय बाकलीवाल, जिला अध्यक्ष सदाशिव यादव, सोहराब पटेल, शेख हलीम, अनिल यादव, रघु परमार सहित कई नेता कार्यकर्ता मौजूद रहे। इस मौके पर नेताओं ने कहा कि सोयाबीन की फसल बर्बाद होने से किसान खून के आंसू रो रहे हैं, ऐसे में उन्हें तत्काल मदद की दरकार है। इसीलिए शिवराज सरकार चालीस हजार रुपए प्रति हेक्टेयर के हिसाब से मुआवजा वितरित करे, नहीं तो कांग्रेस सड़कों पर उतरकर प्रदेशव्यापी आंदोलन करेगी। वहीं सीएम की इंदौर यात्रा के दौरान कांग्रेस के दस सदस्यीय प्रतिनिधि मंडल ने मुलाकात की भी अनुमति मांगी है। उधर प्रदेश कांग्रेस के कार्यवाहक अध्यक्ष और पूर्व मंत्री जीतू पटवारी ने कहा कि किसानों की सोयाबीन की फसल नष्ट होने से वे खून के आंसू रो रहे हैं। पिछले साल जब किसानों की सोयाबीन की फसल नष्ट हुई थी, तब भाजपा के नेता के रूप में शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री Kamalnath से मांग की थी कि किसानों को सोयाबीन की फसल के लिए चालीस हजार रुपए प्रति हेक्टेयर की दर से मुआवजा दिया जाए। उन्होंने कहा कि अब चौहान खुद प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, इसीलिए अब वे अपनी पिछली मांग को पूरा करें।
पूरे मध्य प्रदेश में सोयाबीन की फसल चौपट हो गई। सोयाबीन की एक भी जगह कोई किसी प्रकार का किसान के खून के आंसू रो रहे हैं। हमने शिवराज सिंह जी से मांग की है कि शिवराज सिंह जी चालीस हजार रुपया पर हेक्टेयर सोयाबीन की बर्बाद फसलों का आपको मुआवजा किसानों को देना चाहिए, आपकी सरकार को देना चाहिए। ये वक्तव्य आपने दिया था।
इसलिए हम आपकी मांग के समर्थन में ही हम मानते हैं अपने आप को जोड़ रहे हैं।
इसके साथ ही जीतू पटवारी ने कहा कि कोविड की महामारी में हमने प्रशासन का साथ दिया है और आगे भी हम इस महामारी में सब मिलकर लड़ना चाहते हैं, पर जब किसान मरने लगेगा तो हमको सड़क पर उतरना पड़ेगा। सोयाबीन की फसलों का मुआवजा नहीं दिया गया तो कांग्रेस पार्टी मुंह तोड़ जवाब देगी, चक्का जाम करेगी।
अगर ऐसा नहीं करेंगी सरकार, किसानों के हितों की रक्षा नहीं करेगी। कोविड की महामारी हमने प्रशासन का साथ दिया और आगे भी हम इस महामारी में सब मिलकर लड़ना चाहते हैं, पर जब किसान मरने लगेगा तो नेचुरल है हमें सड़क पे आना पड़ेगा। मैं चुनौती देता हूं शिवराज सिंह चौहान जी को कि सोयाबीन की फसलों के मुआवजे का प्रोविजन करो, अन्यथा कांग्रेस पार्टी आपको मुंह तोड़ जवाब देगी, चक्का जाम करेगी, रोड पे आएगी और किसानों के हित में किसानों को साथ लेके आएगी। मैं मानता हूं ये दोनों बातें सकारात्मकता से हमने कही है।
उधर शहर कांग्रेस अध्यक्ष विनय बाकलीवाल ने भी किसानों की दुर्दशा का मुद्दा उठाया और सरकार से तत्काल राहत देने की मांग की।
कि जो अभी हाल 12 इंच इंदौर में जो बारिश हुई थी, जिससे सारी बस्तियों में पानी घुस गया था और साथ में जो हमारे किसान भाई हैं देपालपुर, सांवेर, मऊ, उनकी सबकी सोयाबीन की फसलें नष्ट हो गई। हमारी मांग है कि चालीस हज़ार रुपये प्रति हेक्टर के रूप में सभी किसानों को मुआवजा के रूप में दिया जाए और साथ में जो बस्तियां हैं इंदौर शहर की आसपास की, जिनके घर खराब हो गए, मकान टूट गए, मकान ढह गए, उनको मुआवजा राशि लगभग पंद्रह से बीस हज़ार रुपये दी जाए।
कुल मिलाकर हाथों में खराब फसल लेकर पहुंचे कांग्रेसियों ने अपना विपक्षी धर्म बखूबी निभाया और सरकार से मुआवजे की मांग कर उपचुनाव से पहले नए मुद्दे को पुरजोर तरीके से बुलंद किया। Bureau report, MP news, Indore.